एक देश एक चुनाव से क्या फ़ायदा होगा बीजेपी को, जो आपने बताया कि बीजेपी को RSS को फ़ायदा हो सकता है एक देश एक चुनाव का, तो वो बताएं कि क्या फ़ायदा हो सकता है अगर ये लागू होता है तो एक देश एक चुनाव क्या फ़ायदा हो सकता है RSS और बीजेपी को?
देखिए, बहुत सीधा सीधा है, अगर एक देश और एक चुनाव लागू कर दिया जाता है, यानी देश के जितने भी राज्य हैं उनकी विधानसभाओं के चुनाव भी एक साथ ही लोकसभा के साथ में करा दिया जाता है, तो ये मान लीजिए कि जितने भी, जिस तरह से इस बार बीजेपी ने ईवीएम में बड़े पैमाने पर धांधली करके भारी बहुमत से सत्ता हासिल की है केंद्र में, फिर वो इसी का जो प्रयोग है वो करेगी राज्यों में और फिर राज्यों में बहुमत हासिल करेगी। आज उसका आधे से अधिक राज्यों में बहुमत नहीं है। दूसरा, आधे से अधिक राज्यों में बहुमत नहीं है तो राज्यसभा में उसका बहुमत नहीं है। पिछले पांच साल में बीजेपी कई काम इसलिए नहीं कर पाई क्योंकि राज्यसभा में उसका बहुमत नहीं है। पर अगर एक देश एक चुनाव हो जाता है, राज्यों की विधानसभाओं के चुनाव भी साथ में हो जाते हैं, तो फिर ये राज्यों में भी अपनी सत्ता कायम करेंगे और जो राज्यसभा में आज इनका बहुमत नहीं है वो बहुमत कायम हो जाएगा और उसके बाद ये बिल्कुल जो चाहेंगे मन में वो करेंगे। जैसा आप देख रहे हैं आज भी ये पूरी तरह से उसको लागू कर ही रहे हैं। जैसे इन्होंने यूपीएससी एक संस्था है देश की, जो बड़े-बड़े जो आईएएस अधिकारी हैं, क्लास वन ऑफिसर हैं, उनका एग्जाम लेती है, उनका अपॉइंटमेंट करती है, लेकिन इन्होंने उसको बाईपास करके पहले 9 लोगों को ज्वाइंट सेक्रेटरी बनाया और अब लगभग 400 लोगों को ज्वाइंट सेक्रेटरी बनाने की बात कर रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उनको खत्म करके आप अपनी मर्जी से जो RSS के लोग हैं, जो बीजेपी के लोग हैं, उनको देश में हर जगह शासन प्रशासन में अच्छी जगह पर बैठा दो जहां ये जो चाहे कर सकें। इसका मतलब यह है कि देश को और देश के प्रत्येक नागरिक को गुलाम बनाकर, मजदूर बनाकर रख सके, जो RSS का एजेंडा है मनुस्मृति लागू करने का। इसलिए किसी हालत में भी एक देश एक चुनाव ना हो सकते हैं, ना ही होने चाहिए। सारी पार्टियों को, जितने भी विपक्षी पार्टियां हैं, सारे सामाजिक संगठनों को, राजनीतिक सोच के व्यक्तियों को, इस देश के हर व्यक्ति को इसका पुरजोर विरोध करना चाहिए। एक चीज और क्यों चाहते हैं साथ में कराने, क्योंकि अगर ये कर लेंगे तो आधे से अधिक राज्यों में वो सत्ता में आ जाएंगे और संविधान में कुछ ऐसे प्रावधान हैं कि संविधान में संशोधन के लिए आधे से अधिक राज्यों की भी सहमति की जरूरत होती है, जो आज इनके पास नहीं है। उस एजेंडे के तहत ये काम कर रहे हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।